ढाई साल में महाराष्ट्र ने एक ऐसा काल देखा कि मुख्यमंत्री पूरा राज्य फेसबुक पे चला रहे हैं, ऑनलाइन मीटिंग्स पे चला रहे हैं। राज्य का गृह मंत्री मासिक 100 करोड़ की वसूली का टारगेट देता है, वो भी खाली मुंबई में से। राज्य के गृह मंत्री को अरेस्ट किया जाता है, वो जेल जाते हैं। देश की जनता यह जानती है कि देश की भलाई और अगर हमारे देश को विश्व गुरु बनाना है तो मोदी जी के लिए 400 से अधिक सीटें हमको विजयी करनी है और मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है।
सो गाइस, आज के जो गेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है। उन्होंने अपना बहुत ही कीमती समय हमें दिया है, उन्होंने बहुत हमारी एक डीप कॉन्वर्सेशन हुई है। सो, वो है Mihir Kotecha जी, जो BJP के नॉर्थ ईस्ट मुंबई कॉन्स्टिट्यूएंसी के लोकसभा के कैंडिडेट है। उन्होंने अपना विजन शेयर किया है, किस तरह से उन्हें वो टिकट BJP ने दिया है, बहुत सारी चीजों के बारे में, development, Mumbai, Maharashtra, everything we had a very deep conversation. तो मैं चाहता हूं कि हम सीधे कॉन्वर्सेशन पे जाए। So let's start.
So sir thank you so much, मुझे पता है आप बहुत बिजी हो और फिर भी आपने टाइम दिया है, so thank you so much. हम डायरेक्टली क्वेश्चंस पे आते हैं। सर, आ, आपका जब नाम अनाउंस हुआ, क्या आपको पता था, you are aware of it कि आपका नाम आने वाला है, या ये एक बहुत बड़ा सरप्राइज, क्योंकि लोगों के लिए तो बहुत बड़ा सरप्राइज है ये नौ-, Mumbai North East constituency जो लोकसभा का जगह है, बहुत लोगों को पता नहीं था कि आपका नाम आने वाला है। So what was the thought that time आपका?
देखिए, लोगों को सरप्राइज था, लोगों से ज़्यादा बड़ा सरप्राइज मेरे लिए था। मुझको लिस्ट जब प्रेस में गई उसके गिन के 18-19 मिनट पहले ही मेरे नेता का फोन आया था कि भाई इस प्रकार से पक्ष ने निर्णय लिया है, आपको शुभेच्छा और अभी आप तैयारी में लगो।
ओके।
बाय द टाइम मैं तभी प्रदेश कार्यालय में था हमारे भारतीय जनता पार्टी के, और मैं प्रदेश का कोषाध्यक्ष हूँ, तो इलेक्शन मैनेजमेंट की व्यवस्थाओं को लेकर के मेरी ऑलरेडी मीटिंग से चल रही थी। तो बाय द टाइम मैं मेंटली इस न्यूज़ को लेके सेटल हो पाता, तब तक न्यूज़ में आ चुका था और हमारे प्रदेश कार्यालय से सभी जो कार्यकर्ता है, नेता है, वो अभिनंदन करने आ गए। तो यह पार्टी की व्यवस्था का भाग है, मैं ऐसा कह सकता हूं कि समय-समय पर योग्य व्यक्तियों को पार्टी अलग अलग जवाबदारियां देती है। इस क्षेत्र में स्वर्गीय प्रमोद महाजन जी सांसद रह चुके हैं, स्वर्गीय जयवंती बेन मेहता सांसद रह चुकी हैं, डॉक्टर किरीट सोमैया जी रह चुके हैं, मनोज कोटक जी रह चुके हैं और सभी का कार्य यह उत्कृष्ट रहा है। पर जैसा मैंने कहा, हम सभी के लिए पक्ष यह सर्वोपरि है और इसलिए पक्ष जो भी निर्णय लेता है हम बड़ी विनम्रता पूर्वक उसका स्वीकार करते
मतलब you are a perfect example BJP के लिए, जो बीजेपी हमेशा कहती है कार्यकर्ता को हम उन्हें उनके काम को देख के सही जगह पे पहुंचाते हैं, सही जगह देते हैं, सही पोजीशन देते हैं। You are I think that example कि आप एक नॉर्मल पॉलिटिशियन, एक नॉर्मल कार्यकर्ता से MLA and this is your journey. So एक और क्वेश्चन है कि बहुत लोगों को लग रहा था कि the sitting MP Manoj Kotak ji, जो आपके मित्र भी है and I think he is an mentor as well, so उन, वो उनको सीट नहीं मिलते हुए आपको सीट मिल रही है, so what was his reaction? आप उनसे मिले हो?
हैं। देखिए, मैंने और मनोज कोटक जी ने करीब करीब एक ही समय कालखंड में हमारी पॉलिटिकल जर्नी शुरू की।
ओके,
वार्ड लेवल पे युवा मोर्चा का काम हम करते थे, वहीं से दोनों की जर्नी शुरू हुई थी। पार्टी ने तब से लेके आज तक हम दोनों को अलग-अलग जवाबदारियां दी। हम बहुत ही अच्छे मित्र हैं। कि ये पूरी पॉलिटिकल जर्नी में हमारा कभी मन मुटाव नहीं था। सी मतभेद ये व्यक्तियों में होते हैं, मनभेद कभी नहीं थे। और इसलिए जब मुझको यह उम्मीदवारी मिली, मेरा उनसे बातचीत हुई, वो भी मुंबई में ही थे, तो हम मुंबई से मुलुंड साथ में एक गाड़ी में आए, इसी कार्यालय में साथ में आए, आधा घंटा कार्यकर्ताओं से मिले। और तब से लेके रोज हमारी जो पार्टी की स्ट्रैटेजीज मीटिंग होती है, इलेक्शन मैनेजमेंट कमेटी की मीटिंग होती है, तो मनोज जी मैं साथ में ही रहते हैं, तो ऐसा कोई मनमुटाव है नहीं।
so now coming to your journey, आप किस तरह से आपकी जर्नी शुरू हुई है, आपके एक्सपीरियंसेस, बीजेपी में आप कब आए, क्या आपका वो फेस था, मतलब what was the start?
देखिए, परिवार संघ से जुड़ा था, तो जब मैं, जहाँ तक मुझको याद है, 11-12 साल की आयु में शाखा में जाया करता था, तो संघ से जुड़ाव, संघ के माध्यम से विश्व हिंदू परिषद, भारतीय जनता पार्टी से जुड़ाव था। जब उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी में कार सेवा की शुरुआत हुई, उस समय मेरे पिताजी स्वर्गीय चंद्रकांत कोटेचा जी यह विश्व हिंदू परिषद मुलुंड के अध्यक्ष थे। आप कह सकते हैं कि मैं 14-15 साल का था जब कार सेवा की शुरुआत हुई थी। तो हमने हमारे विभाग में घर घर जाके राम मंदिर में जो हम यूज करेंगे उन शिलाओं को घर में जाके दिया। लोगों ने सात दिन उस शिला का पूजन किया और सात दिन के बाद हम फिर से वो शिला लेके आए थे और हमने पूरी ट्रक भर के शिलाएं यह अयोध्या तक भेजी थी। ये उन्नीस सौ अट्ठासी नवासी की बात। उन्नीस सौ सतासी में कॉरपोरेशन के चुनाव थे। उन्नीस सौ सतासी में प्रभाबेन पोपट हमारी तब प्रत्याशी थी और चुनाव लड़ रही थी। तो पहला काम जो मुझको याद है वो उस चुनाव में था कि पोलिंग के दिन मेरे पिताजी के साथ बूथ पे, तब पक्ष के पास व्यवस्थाएं बहुत कम थी, खर्च हम बहुत लिमिटेड करते थे और जो संस्कार थे कि भाई हमको अगर बीस बूथ की जवाबदारी है तो उस बीस बूथ के टेबल पे बैठने वाले हमारे कार्यकर्ताओं के लिए घर में ही पूरी भाजी बनेगी और उसके पैकेट्स बना के, मुझको याद है उस चुनाव में उन्नीस सौ सत्तासी के मैं मेरे पिताजी के साथ जाके हर टेबल पे, उतर के टेबल पे दो कार्यकर्ता हैं तो दो पूरी भाजी के पैकेट। इस प्रकार से यह पहली मेरी बीजेपी के लिए यह जो मैंने पहला काम किया था वह तब था।
वाह।
फिर जैसे जैसे उम्र बढ़ी, उन्नीस सौ बयानवे तिरानवे में, उन्नीस सौ नब्बे में हमारे वामन राव परब जी का चुनाव था, उसमें भी थोड़ा काम किया। तब मेरी आयु सोलह साल की थी। फिर बयानवे से थोड़ी एक्टिविटी बढ़ी, वार्ड स्तर पे युवा मोर्चा का काम कर रहा था, फिर मंडल लेवल पे आया, फिर जिला में छह साल युवा मोर्चा का उपाध्यक्ष था, फिर मुंबई में तीन साल युवा मोर्चा का उपाध्यक्ष था। दो हज़ार सात में मैं भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा मुंबई प्रदेश का अध्यक्ष बना। दो हज़ार सात से दो हज़ार दस का वह मेरा कार्यकाल था। वो मैं कह सकता हूं कि मेरे पॉलिटिकल करियर में एक बहुत बड़ा टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि युवा मोर्चा का मुंबई प्रदेश का अध्यक्ष बहुत बड़ी जवाबदारी होती है। तब हम विपक्ष में थे, तो संघर्ष बहुत था, मोर्चे, आंदोलन, तब पुलिस की तानाशाही बहुत ज्यादा थी, तो बहुत मार खाई है मैंने पुलिस की।
ओके।
जब दो बार मैं कश्मीर में अरेस्ट हुआ हूं, आज अभिमान से कह सकते हैं कि कश्मीर यह भारत का अंग हो चुका है। पहले कश्मीर भारत में था, पर कश्मीर में अलग निशान, अलग विधान, यह था, एक आर्टिकल 370 लागू था। वह समय ऐसा था कि आप 15 अगस्त को, 26 जनवरी को एक भारत के नागरिक की हैसियत में आप एक तिरंगा झंडा नहीं लगा सकते थे। तो दो बार हमारे युवा मोर्चा ने तय किया था कि हम कश्मीर जाएंगे 26 जनवरी को, लाल चौक पे तिरंगा लहराएंगे। पर दोनों ही बार, एक बार जम्मू में और एक बार श्रीनगर में, जम्मू में तो हम सभी को अरेस्ट किया गया
ओके।
और हमको हाउस अरेस्ट में रखा गया दो दिन, 25 जनवरी की शाम से लेके 27 जनवरी सुबह तक, कि आप हाउस अरेस्ट में हो, आप आगे जा ही नहीं सकते। दूसरी बार फिर हम जब गए, फिर एक बार हमको सभी को अरेस्ट किया गया था, करीबन चार पांच हजार लोग थे। तो मुझको ज्ञात है कि जैसे ही हम जम्मू पंजाब से जो बाय रोड आ रहे थे, जम्मू की बॉर्डर पे वहीं पे अरेस्ट कर देते थे और वापस भेजते थे। बहुत सारे हमारे कार्यकर्ता पूरे हिंदुस्तान से ट्रेन में आ रहे थे। तो जब मुझको पता चला तो मैंने तभी से सबको फोन करना चालू कर दिया था कि जब आप जम्मू स्टेशन पे उतरेंगे, आप भारत माता की जय, भारतीय जनता पार्टी यह कुछ नहीं कहेंगे, आप वैष्णो देवी के यात्री की तरह यह ग्रुप आया है, इस प्रकार से आएंगे।
ओके।
तो करीबन पांच सात हजार लोग हमारे, वो पुलिस पूछती थी कहाँ जा रहे हो, वैष्णो देवी।
हाँ। अच्छा।
कहाँ जा रहे हो, वैष्णो देवी। तो वो स्टेशन से बाहर आ सके, वरना जम्मू स्टेशन पे ही अरेस्ट, नेक्स्ट डे की ट्रेन वापस जाओ आप जहां से आए हो। तो यह सब मैनेजमेंट का मैं भाग रहा। फिर जम्मू में हम सब मिले, पुलिस को इंटेलिजेंस मिल गया कि ये लोग तो पांच सात हजार लोग जम्मू में बाहर आ चुके हैं। तो नेक्स्ट डे से इन्होंने सबको अरेस्ट करना चालू किया। अमरनाथ यात्रा के लिए जो एक बहुत ही जम्मू में भव्य मैदान है, नेक्स्ट डे से हम सभी को वहां पे उठाते थे और वहां पे मैदान में डाल देते थे। अरेस्ट मतलब कोई जेल में नहीं डालते थे, बट इस मैदान से तुम बाहर नहीं निकल सकते। पूरा दिन हम उस मैदान में थे। वहां से भी मैं और मेरे कुछ साथी हम पुलिस को चकमा देकर निकल गए और फ्लाइट में टूरिस्ट बन के हम श्रीनगर पहुंच गए। अब 26 जनवरी थी, लाल चौक पे तिरंगा लहराना था, डंडे बंडे कुछ नहीं, तिरंगा फोल्ड करके गए थे लाल चौक पे। जब हम गए और हमने तिरंगा निकाला, कुछ फोटोज क्लिक किए और उतने में दो तीन मिनट में तो पुलिस ने हमको बहुत मारा, लाठियों की हम पर वर्षा हुई। हमारा गुनाह क्या था? हम कश्मीर में 26 जनवरी को तिरंगा लहराने गए थे। हमने ये भी दिन भी देखे हैं। 2014 में मुझको हमारी शिवसेना के साथ अलायंस युति टूट चुकी थी, तो पार्टी ने आदेश दिया कि आपको जाके वडाला में चुनाव लड़ना है।
हम्म, यस।
गिन के 16 दिन थे, तो उन 16 दिन में हमने पूरी ताकत लगा दी थी। करीबन 800 मतों से 60 टर्म के सिटिंग एमएलए के सामने मैं खड़ा था और 800 मतों से मेरा पराजय हुआ।
सो डेफिनेटली आप जब, अ, वडाला में ये क्वेश्चन पे आने वाला था कि आप जब वडाला से हारे, बट यू के यू फाइंड अ वे एक लोगों तक किस तरह से मुझे काम करना है कार्यकर्ता की तरह, और आपने जो स्लम, जो मुलुंड का जो स्लम का एरिया जहाँ पे आप अभी एमएलए हो, सिटिंग एमएलए, सो उस स्लम के एरिया को आपने किस तरह से टैकल किया, स्लम के प्रॉब्लम्स को किस तरह से टैकल किया आपने?
नहीं, मैं 14 में जब 800 मतों से वडाला में चुनाव हारा तो मुझको भी एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, एक कार्यकर्ता होने के नाते यह पता था कि मेरे प्रत्याशी यह 60 टर्म के आमदार थे और जब उनका विजय मेरे, मेरे सामने हुआ था वो 8वीं बार था और मैं केवल 800 मतों से हारा हूँ। तो अगर मैं अगले 5 साल वडाला में पूरी ईमानदारी से, निष्ठा के साथ काम करता हूं तो अगला चुनाव 2019 का मैं निश्चित ही जीत सकूंगा। और उसको फोकस करके मैंने 14 से 19 वडाला में ही काम किया, दिन रात काम किया।
ओके।
मैं born and brought up Mulund में हूं, मेरी शिक्षा मुलुंड में हुई है, लेकिन वह 5 साल मैं मुलुंड सिर्फ मेरा घर था इसके लिए आता था, मेरा कार्य क्षेत्र मैंने वडाला बना लिया था। पर 2019 में पक्ष ने वह सब कुछ देखते हुए कहा कि अब आप मुलुंड जाके लड़िए, जो मेरा होम टर्फ था। तो इस वजह से 19 में मैं मुलुंड लड़ा, चुनकर आया। और मेरा एक पर्सनल इंटरेस्ट भी रहा है कि स्लम्स में, झोपड़पट्टी में जो हमारे नागरिक है, जो गरीब है, शोषित है, पीड़ित है, वहां पे हाइजीन नहीं है, कॉमन टॉयलेट्स होते हैं, पानी की समस्या होती है, बेसिक ह्यूमन नीड्स होती है, सनलाइट, एयर, यह कुछ नहीं होता। तो मेरा एक विजन था कि मुलुंड को जल्द से जल्द स्लम फ्री कैसे किया जाए, अर्थात उनका रीडेवलपमेंट के जो भी रोड़े हैं वो सब क्लियर करके किस प्रकार से उनके रीडेवलपमेंट को हम गति दे सके और एक दिन हम स्लम फ्री मुलुंड दें।
ओह वाह। सो रिसेंटली आपने आ, आपके जो नेता है देवेंद्र फडणवीस जी, उनके उनका भी आपने अभिनंदन किया था कि स्लम्स के ही किसी टॉपिक्स पे आप लोगों ने सबने मिलकर उनका अभिनंदन किया था कि बहुत सारे, तो वो क्या था, मतलब what was that function about?
नहीं, नहीं, धन्यवाद देवेंद्र जी का कार्यक्रम था, एक बहुत ही ऐतिहासिक निर्णय यह श्री देवेंद्र फडणवीस जी द्वारा लिया गया था, हमारे महाराष्ट्र के शासन द्वारा लिया गया था। जो भी स्लम में रहते हैं 2000 के पहले, वर्ष 2000 के पहले अगर वह वास्तु अस्तित्व में होता है तो वह पात्र होते हैं और जब वो रीडेवलपमेंट होता है तो उनको घर मिलता है। पर 2000 के बाद जो घर बने हैं, झोपड़े बने हैं, वास्तु बने हैं, वह पात्र नहीं होते। तो ऐतिहासिक निर्णय लिया गया कि 2000 से लेकर 2011 के बीच में जो घर, वास्तु, झोपड़े बने हैं उनको सशुल्क एट कंस्ट्रक्शन कॉस्ट, क्योंकि गरीब है, 100 फुट के घर में रहते हैं, तो उनको कंस्ट्रक्शन कॉस्ट पे हम वो रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट में घर मिलेगा। पहले वह कंस्ट्रक्शन कॉस्ट प्रपोज हुआ था 4.5 लाख, उसको भी घटा करके 2.5 लाख रुपया भर के वह पात्र होता है।
ओके।
तो यह हजारों परिवारों के जीवन में एक बहुत आनंद की घड़ी थी कि अब मात्र 2.5 लाख रुपया भर के मुंबई शहर में 300 फुट का घर हमारे गरीब भाइयों को भी मिलेगा।
Oh wow. सो अभी when you are working in Maharashtra, your your नेता इज देवेंद्र फडणवीस जी, तो उनके साथ काम करने का आपका कैसा एक्सपीरियंस था?
देवेंद्र फडणवीस जी महानायक है। महाराष्ट्र के इतिहास में एक या दो ही ऐसे मुख्यमंत्री है जिनके पूरे कार्यकाल में कभी करप्शन को लेकर के एक भी डॉट उनके चारित्र पे नहीं होगा। ऐसे एक या दो ही नेता है, उनमें से एक देवेंद्र फडणवीस।
ओके।
और देवेंद्र फडणवीस जी जब मुख्यमंत्री थे, वह युवा भी थे। महाराष्ट्र को 5 साल में विकास की जो गति उन्होंने दी, मोदी जी के कर विजन को लेकर के महाराष्ट्र ने एक बहुत ही विकसित महाराष्ट्र देखा, जो हम खाली इलेक्शन मैनिफेस्टो में पढ़ते थे या जो चुनावी वादे सुनते थे, वो इम्प्लीमेंटेशन में लाने का काम देवेंद्र फडणवीस जी ने किया था। स्वभाव से कार्यकर्ताओं के साथ उनका व्यवहार ये बहुत ही प्रशंसनीय है। बहुत ही सरल स्वभाव से, बहुत ही सरलता, सहजता से अपने कार्यकर्ताओं के साथ बात करते
ओके।
हम सभी के लिए महाराष्ट्र में आज देवेंद्र फडणवीस जी यह प्रेरणा स्रोत है।
बट अभी आप लोकसभा में आप जब चुन के जाओगे तो आप मोदी जी के साथ काम करने वाले, हमारे सभी के वो एक इंस्पिरेशन है, बट उनके साथ आपका काम करने का इतना एक्साइटमेंट या आपकी एक्सपीरियंस, आपने कभी मोदी जी के साथ बात की होगी?
सभी मैं यह कह सकता हूं कि मोदी जी तो युग पुरुष है।
ओके।
हमारे देश में, हमारे देश का भाग्य 2014 में खुला, देश की जनता ने नरेंद्र मोदी जी को प्रधानमंत्री चुना और तब से जो विकास की जर्नी रही है पिछले 10 सालों में, न भूतो न भविष्यति, कोई ऐसा सेक्टर नहीं है जहां पे विकास नहीं हुआ है। अब हम बदला हुआ भारत देख रहे हैं। अब हम भारत में विकसित देशों की तरह मॉडर्न ट्रेन देख रहे हैं। आज 100 से ज्यादा वंदे भारत दौड़ रही हैं, बुलेट ट्रेन का काम शुरू हो चुका है, port upgradation, Kashi corridor, Mahakal, Ayodhya में भव्य दिव्य राम मंदिर, कश्मीर से 370 हटा देना, सीएए लागू करना। आपको पता है 30 साल हम जब चुनाव के प्रचार में घूमते थे तो हमारा नारा होता था, जहां बलिदान हुए मुखर्जी वह कश्मीर हमारा है। आज कश्मीर हमारा हो गया, आर्टिकल 370 हट गया। जो हमारे चुनावी मुद्दे 1980 से लेकर के 2014 तक होते थे, अब वो मेजर चुनावी मुद्दे फाइनली पूरे हो गए।
सारे पूरे हो रहे।
अब मोदी जी ने पूरे देश को 2047 तक विकसित भारत का मंत्र दिया है
विश्व गुरु का मंत्र दिया है
कि भारत 2047 तक विश्व गुरु बनेगा और उसका रोड मैप क्या है। तो निश्चित ही मैं आज मानता हूं कि ईशान्य मुंबई की जनता चुन के अगर मुझको दिल्ली भेजेगी तो मैं भाग्यशाली रहूंगा, मेरा सौभाग्य रहेगा कि युग पुरुष जो सांसद में बैठते हैं वो सांसद में बैठने का मुझको भी मुझको अपॉर्चुनिटी मिलेगी और ये सचमुच मेरे लिए लाइफ की वन ऑफ मोमेंट आप कह सकते हैं कि मोदी जी जैसे नेतृत्व के साथ दिल्ली में बैठ के काम करने मिले, ये अपने आप में ही जीवन की सबसे बड़ी उपलब्धि है।
वाह। सो अभी आपके थोड़े अपोजिशंस पे आते हैं। आज वही दिन है जहां राहुल गांधी जी का न्याय यात्रा हमारे मुंबई से जाने वाला है। सो न्याय यात्रा, राहुल जी, इंडी अलायंस, ये सब का चमत्कार होगा?
बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि ये जब मुलुंड से गुजरी तब मैं एक मीटिंग के लिए ही था और मैंने हम बिल्कुल मेरे सामने से ही गुजरे वो। वो कोई न्याय यात्रा नहीं है, एक ओपन जीप है, 20-25 मुझको लगता है मैराथन रनर्स को हायर किया है, वो बेचारे जीप के साथ दौड़ते हैं। उसी 20-25 लोगों को राहुल गांधी हाथ दिखा रहे थे, गाड़ी 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आगे जा रही थी और उसके पीछे डेढ़ सौ दो सौ गाड़ियां थी। ऐसा नहीं होता, हमने मोदी जी का रोड शो देखा है, किस प्रकार से भीड़ उमड़ती है, किस प्रकार से खड़े रहने की जगह नहीं होती है और लोग उत्सुकता से मोदी जी के दर्शन के लिए वहां पे दो-दो घंटा खड़े रहते हैं। वैसा चित्र तो राहुल गांधी की यात्रा में कहीं पर भी नहीं दिख रहा है। और ये इंडी अलायंस जो है, ये इंडी अलायंस क्या है कि बरसों से हमने जनता के लूटे हुए पैसे जो से घर भरा है, मोदी जी ने उन सभी भ्रष्टाचारियों पे टैक्स डिपार्टमेंट हो, शासन के अलग-अलग विभाग हो, तलवार चलाई है कानून की।
हम्म।
और अब इनके सब पैसे फिर से हमारे देश के तिजोरी में जा रहे हैं। हम देखते हैं सीबीआई हो, ईडी हो, आईटी डिपार्टमेंट हो, यह सब हजारों करोड़ों करोड़ों रुपए अब तक जमा कर चुकी है। अब इनको डर है कि और 5 साल तक अगर मोदी जी आ गए तो जो बचा कुचा है भ्रष्टाचार से कमाया हुआ धन, वह भी मोदी जी ले जाएंगे और भारत की तिजोरी में जमा करवा देंगे। तो इस लूट के पैसों को बचाने के लिए सभी परिवारवादी पार्टियां एकत्र आके ही इंडिया अलायंस बनी।
ओके।
और देश की जनता अब 2014 से लेकर के 2024 तक का मोदी जी का कार्यकाल देखती है। देश की जनता यह जानती है कि देश की भलाई, हम सबकी भलाई, और अगर हमारे देश को विश्व गुरु बनाना है तो मोदी जी के लिए 400 से अधिक सीटें हमको विजयी करनी है और मोदी जी को तीसरी बार प्रधानमंत्री बनाना है।
सो सर आप कितने कॉन्फिडेंट हो? 400 पार का मोदी जी ने लोकसभा के इस पे कहा है 370 will be BJP and आगे एनडीए will be 400
नहीं, देखिए, मैं आपको बता दूं, राहुल गांधी की तरह मोदी जी कभी जीवन में हवा में बात नहीं करते। वो जो कहते हैं करते हैं और वो होता भी है। और इसलिए पूरे देश में मोदी की गारंटी पे 140 करोड़ देशवासियों को पूरा भरोसा है।
हम्म।
तो मैं इतना ही कहना चाहूंगा कि पूरे 140 करोड़ लोगों को मोदी जी पे पूरा भरोसा है। उनको पता है कि मोदी की गारंटी का अर्थ क्या है और पूरी ताकत से सब मोदी जी के पीछे खड़े।
सर अभी महाराष्ट्र की जनता थोड़ी सी कंफ्यूज्ड है क्योंकि महाराष्ट्र में सारे अपोजिशन पार्टीज में जो थे, जैसे कि शिवसेना अभी अपोजिशन में गई थी, वो एनसीपी सब बीजेपी के साथ आ गए हैं। सो ये एक डेमोक्रेसी के लिए सही है?
नहीं, बिल्कुल सही। आपको एक बात समझना है, what is democracy? Things done by choice is democracy. आज एक अननेचुरल अलायंस हमको देखने मिला। भारतीय जनता पार्टी शिवसेना की युति उन्नीस सौ दो हज़ार उन्नीस में हम युति में लड़े, विजयी हुए, हमारे पास मेजॉरिटी थी। पर मेजॉरिटी आने के बाद मुख्यमंत्री के कुर्सी के लालच में उद्धव ठाकरे जी, शरद पवार जी, इन्होंने मिलकर कांग्रेस के साथ अलायंस की और एक अननेचुरल अलायंस के द्वारा एक नई गवर्नमेंट महाराष्ट्र में आई। जब युति को मतदारों ने वोट दिया और मेजॉरिटी दी, तब उनके काडर एवं महाराष्ट्र की जनता यह राष्ट्रवादी कांग्रेस को तब रिजेक्ट कर चुकी थी। पर पोस्ट पोल ये उनके साथ जाके बैठ गए और गवर्नमेंट बनाई। ढाई साल में महाराष्ट्र ने एक ऐसा काल देखा कि मुख्यमंत्री पूरा राज्य फेसबुक पे चला रहे हैं, ऑनलाइन मीटिंग्स पे चला रहे हैं। ढाई साल में ऐसा भ्रष्टाचार देखा, चाहे वो कोविड जंबो सेंटर में हो, रेमडेसिविर इंजेक्शन में हो, लोगों को दी जाने वाली खिचड़ी में हो, मृत शरीरों के बॉडी बैग्स में हो। राज्य का गृह मंत्री मासिक 100 करोड़ की वसूली का टारगेट देता है, वो भी खाली मुंबई में से। राज्य के गृह मंत्री को अरेस्ट किया जाता है, उनकी वो जेल जाते हैं।
ये सब असाधारण घटनाएं हैं जो महाराष्ट्र में लोगों ने कभी देखी ही नहीं है। और कहीं ना कहीं जो बाला साहब के विचारों पे चलने वाले शिवसेना के नेतागण थे, वह भी सफोकेट हो रहे थे कांग्रेस के साथ। तो कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं उनके भी मन में था कि बहुत हो गया, बहुत हो गया। और योग्य समय आने पर देखिए, वो भारतीय जनता पार्टी में नहीं आए, उन्होंने कहा कि शिवसेना तो हमारी है। एक पॉलिटिकल पार्टी एक फैमिली का एसेट नहीं हो सकती। एक पॉलिटिकल पार्टी अपने काडर से बनती है, अपने लोगों से बनती है, और जब मेजॉरिटी लोग अलग हो जाते हैं तो उन्होंने राइट किया, उन्होंने अपनी पार्टी पे क्लेम डाला। और हमने देखा इलेक्शन कमीशन हो और स्पीकर के वहां निर्णय, डेमोक्रेसी में बहुमत इसका बहुत ही महत्व होता है। उसी प्रकार से राष्ट्रवादी में भी हुआ। अजीत दादा ने पूरा घटनाक्रम बताया किस प्रकार से शरद पवार जी ने भारतीय जनता पार्टी के साथ बैठकें की, सरकार बनाना तय किया, अजीत दादा को शपथ विधि के लिए भेजा और तीन दिन के बाद सब रिवर्सल किया। तो अजीत दादा के लिए भी यह जो ढाई साल का पीरियड था, कहीं ना कहीं उनको भी इसका आनंद नहीं था। और एक समय आने पर अजीत दादा को भी पता है कि हमारा देश किस गति से आगे बढ़ रहा है और मोदी जी का विजन, मोदी जी का नेतृत्व यह देश को आगे लेके जा रहा है। और इस इसलिए अजीत दादा भी राष्ट्रवादी से निकले, उनके साथ बहुतांश विधायक, बहुतांश सांसद भी निकले और उन्होंने भी यह क्लेम किया कि यह पार्टी हमारी है, जिसको इलेक्शन कमीशन और स्पीकर दोनों ने मान्य ठहराया है। So these are constitutional decisions given. अब लोगों और जनता के मन में कोई कंफ्यूजन नहीं है। उनको पता है शिवसेना, उनको पता है राष्ट्रवादी कांग्रेस, उनको पता है शिवसेना उबाठा, शिव राष्ट्रवादी शरद चंद्र पवार। तो क्लियरली देखिए, मतदार यह बहुत स्मार्ट होते हैं और मुझको नहीं लगता है जनता अब कंफ्यूज।
सर मुझे पता है आप बहुत कम टाइम है आपके पास, तो मैं लास्ट के थोड़े थोड़े एक दो क्वेश्चंस पूछता हूँ आपसे कि सीएए अब इम्प्लीमेंट हो चुका है पूरा नेशन वाइड में। अमित शाह जी ने उसे पूरा सब जगह उन्होंने कह दिया है कि अभी सीएए इम्प्लीमेंट होगा। 2019 में ही आ चुका था सब कुछ, बट अभी सारे rules and regulations everything has been clear. So आपका सीएए पे क्या टेक है?
ये क्या है, चालीस साल हमारा एजेंडा था सीएए लागू करना। तो हम तो ये सोचते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के करोड़ों कार्यकर्ता जो एजेंडा को लेके प्रचार करते थे, आज फाइनली सब हो गया। इसके लिए हम सभी हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, हमारे गृह मंत्री अमित शाह जी, इनके कृतज्ञ है, क्योंकि जो सोच को लेकर के हम काम करते थे, आज वह हकीकत में बदलता हुआ हम देख रहे हैं।
बट ऑपोजिशन कहीं ना कहीं
सी ऑपोजिशन का एजेंडा बहुत क्लियर है। ऑपोजिशन माइनॉरिटीज को स्पेशल ट्रीटमेंट दे करके वोट बैंक बनाने में बिलीव करता था। सीएए लागू करने के बाद हम माइनॉरिटीज को तो कोई तकलीफ नहीं दे रहे। सीएए लागू करने के बाद हमारे हिंदू, सिख, बौद्ध, जैन, क्रिश्चियन भाई बहन जो आज भी पोस्ट पार्टीशन पाकिस्तान में है, बांग्लादेश में है, अफगानिस्तान में, और वहां पे वो माइनॉरिटीज में है, जहां पे उनका शोषण हो रहा है, उन लोगों को एक मौका दे रहे हैं कि आप अपने देश में आ सकते हो, पूरे सम्मान से यहाँ का नागरिकता आपको मिल सकता है और आप आपके देश में रह सकते हो। ये सी है।
आपने बहुत सही तरीके से एक्सप्लेन किया कि C A, what is C A. अभी हम सारे हिंदुओं के लिए, इस देश के लिए एक बहुत ही बड़ा मुद्दा जो 500 साल से नहीं हो रहा था, वो है राम मंदिर का। सो राम मंदिर का जब प्राण प्रतिष्ठा हुई, मोदी जी ने उसे सभी के लिए खोल दिया, तब आपका क्या रिएक्शन था, आपकी क्या उसमें फीलिंग थी तब?
देखिए, 500 वर्ष का संघर्ष, लाखों हिंदुओं ने राम मंदिर के लिए अपने जीवन का बलिदान दे दिया। मैं यह मानता हूं कि हमने कोई कर्म अच्छे किए होंगे कि इस जन्म में हमको साक्षात रामलला के दर्शन हुए और रामलला का भव्य दिव्य मंदिर का सपना यह साकार हुआ। यह हमारे लिए चुनाव का कोई मुद्दा नहीं है, यह हमारी आस्था है।
ओके,
राम मंदिर यह हमारी आस्था है। मैंने आपको बताया, मैं 14 वर्ष का था जब घर घर जाके राम मंदिर की शिलाएं पूजन करने के लिए देता था, तो तब से यह जर्नी है। और राम, भगवान राम, प्रभु श्री राम अपने भव्य दिव्य धाम में फिर एक बार आ गए, इससे खुशी की बात हमारे जीवन में कोई नहीं हो सकती। फिर एक बार कहूंगा, ये हमारे लिए कोई चुनावी मुद्दा नहीं है, यह हमारी आस्था है।
वन लास्ट क्वेश्चन सर कि आ, अभी आपका जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है वो बढ़ चुका है, सो आप आप लोगों तक कैसे पहुंचोगे, अपने विजन को कैसे पहुंचाओगे?
देखिए, कैसा है कि मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी मुलुंड थी, अब लोकसभा ज्योग्राफिकली बड़ा होता है और हमने बैठ के पूरी प्लानिंग की है, स्ट्रैटेजी की है और हम प्रयत्न करेंगे कि हम अधिक से अधिक विभागों में हमारे प्रचार द्वारा पहुंचे और अगर जनता ने उनका आशीर्वाद दिया और कल अगर सांसद बने तो बहुत ही प्लानिंग से जिस प्रकार से मैंने मुलुंड के हर भाग को कहीं ना कहीं विकास पहुंचाया है, उसी प्रकार से ईशान्य मुंबई में भी निश्चित ही विकास पहुंचेगा।
Thank thank you sir, बहुत बहुत धन्यवाद। यही इसी podcast से आपका जो जर्नी है, आपका जो विजन है, आपका जो अपने जो भी आपकी स्टार्ट से लेके आज तक की हर चीज़ Mumbai North East constituency तक पहुंचाने का हम भी काम करेंगे। And thank you so much for coming.
Thank you.
जो इंसान एक जगह पर बैठकर बिना कुछ किए सिर्फ एक फोटो खिंचाकर मालदीव का नामो निशान मिटा सकता है ना, वो क्या कर सकता है आप उसका अंदाजा नहीं लगा सकते।